Union Bank of India के new mobile banking application Union Vyom से फंड ट्रांसफ़र के लिए बेनिफिशरी को कैसे ऐड करते हैं, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले union Vyom को ओपन करेंगे और लॉगिन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे लॉगिन पिन इंटर करेंगे फोर डिजिट का। नीचे जाएंगे, मैनेज पे इस पर क्लिक करेंगे, add new payee, payee type यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे कि Union Bank of India का पेई है या फिर अदर बैंक का है, या फिर आपको एम एम I D के थ्रू बेनिफिशरी को ऐड करना है या पेई को ऐड करना है, या फिर आपको यू पी I I D के थ्रू पेई को ऐड करना है। यहाँ से आपको सेलेक्ट करना होगा। अगर Union Bank of India का पेई है तो यहाँ पे केवल अकाउंट नंबर इंटर करना होगा। और यहाँ पे निक नेम ऑप्शनल है, आप इसको दे भी सकते हैं, नहीं भी दे सकते हैं। नीचे प्रोसीड पे क्लिक करेंगे और इसके बाद ट्रांजैक्शन पिन इंटर करेंगे। आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक सिक्स डिजिट का ओटीपी रिसीव होगा और, और उसको इंटर करेंगे और इसके बाद आपका पेई जो है सक्सेसफुली ऐड हो जाएगा। अगर आपको अदर बैंक अकाउंट का पेई ऐड करना है तो अदर बैंक को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे पेई का नेम इंटर करेंगे, यहाँ पे फुल नेम इंटर करेंगे और यहाँ पे निक नेम इंटर करेंगे। ये ऑप्शनल है, आप इसको दे भी सकते हैं, नहीं भी दे सकते हैं। यहाँ पे अकाउंट नंबर इंटर करेंगे, अकाउंट नंबर को एक बार री इंटर करेंगे और यहाँ पे आईएफएससी कोड दे देंगे। अकाउंट टाइप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे कि बेनिफिशरी का किस टाइप का अकाउंट है, सेविंग है, करेंट है या फिर ओवरड्राफ्ट है। जनरली सेविंग अकाउंट होता है तो सेविंग अकाउंट को सेलेक्ट कर लेंगे। चलिए हम सब फिल कर लेते हैं एक बार। प्रोसीड पे क्लिक करेंगे और इसको कंफर्म कर लेंगे और यहाँ पे फोर डिजिट का ट्रांजैक्शन पिन इंटर करेंगे। और इसको सबमिट कर लेंगे। और इसके बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक सिक्स डिजिट का ओटीपी आ जाएगा और उसको यहाँ पे इंटर करेंगे और इसको सबमिट कर लेंगे।
और यहाँ पे आ जाएगा वी आर that first. अब आपका बेनिफिशरी सक्सेसफुली ऐड हो गया है। अगर आपको एम एम I D के थ्रू बेनिफिशरी को ऐड करना है तो एम एम I D को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे पेई का नेम इंटर करेंगे और यहाँ पे उसका मोबाइल नंबर इंटर करेंगे और यहाँ पे उसकी M M I D enter करेंगे। M M I D seven digit का एक रैंडम यूनिक कोड होता है जिसे आप खुद मोबाइल बैंकिंग से क्रिएट कर सकते हैं या फिर आप बैंक से भी ले सकते हैं। निक नेम ऑप्शनल है, आप इसको दे भी सकते हैं, नहीं भी दे सकते हैं। और इसके बाद प्रोसीड पे क्लिक करेंगे, ट्रांजैक्शन पिन इंटर करेंगे और इसके बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक सिक्स डिजिट का ओटीपी आ जाएगा और उसको इंटर करेंगे और इसके बाद आपका बेनिफिशरी ऐड हो जाएगा। अगर आपको यूपीआई आईडी के थ्रू बेनिफिशरी को ऐड करना है तो इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे उसकी यूपीआई आईडी को दर्ज करेंगे। निकनेम यहाँ पे ऑप्शनल है, नीचे प्रोसीड पे क्लिक करेंगे, सेम प्रोसेस है और इसके बाद बेनिफिशरी ऐड हो जाएगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, कमेंट करिए एंड साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.